अब रुक करते हैं अगली खबर की ओर। खबर भिवंडी से आ रही है। बता दें कि भिवंडी बस डिपो की हालत काफ़ी खस्ता चल रही है, जिसे देखते हुए आमदार रईस शेख ने अब पूरा ध्यान इस तरफ केंद्रित कर लिया है। बार बार मिल रहे कंप्लेंट्स की वजह से आमदार रईस शेख ने यहाँ पर दौरा किया। हम आपको बता दें कि बस डिपो की हालत काफ़ी खस्ता है, यहाँ पर काफ़ी गड्ढे पड़े हुए हैं, धूल का पूरा साम्राज्य है। बस डिपो की मरम्मत के लिए यहाँ पर जल्द से जल्द कदम उठाया जाए, ऐसा बार बार मांगनी भी हो रही थी। हम आपको बता दें कि यहाँ पर जब आमदार रईस शेख ने दौरा किया तो देखा कि यहाँ के शौचालय काफ़ी गंदगी से भरे हुए हैं। अल्पोहार जो गृह है जहाँ पर लोग नाश्ता करने के लिए आते हैं, वो भी यहाँ पर खस्ता हालत है, उसकी भी खस्ता हालत है। प्रवासियों की जान जोखिम में यहाँ पर पड़ी हुई है। हम आपको बता दें कि पीने का पानी तक यहाँ पर स्वच्छ नहीं मिल पाता है, जिसे देखते हुए यहाँ के लोग काफ़ी दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। यहाँ का प्रवासी काफ़ी दिक्कतों में है। उसे देखते हुए हम आपको बता दें कि बसेस जो हैं काफ़ी पुरानी हो चुकी हैं, अब उन्हें नए तौर से लाने की ज़रूरत है। जो पुरानी बसेस हैं उन्हें हटाकर अब नए बसेस लाने की काफ़ी ज़रूरत है। ऐसे कई सारे मुद्दे पर भिवंडी पूर्व के आमदार रईस शेख इन्होंने भिवंडी बस डिपो का दौरा किया और व्यवस्थापक से बैठक भी की। हम आपको बता दें कि भिवंडी परि, परिवहन के जो अधिकारी हैं उनसे भी बैठक की और ये सारे मुद्दों को वहाँ पर रखा गया और पूरी तरह से ध्यान को केंद्रित किया गया। हम आपको बता दें कि भिवंडी शहर के बीचों बीच रहने वाला इस बस डिपो की फ़ायदा आसपास के गांव के लोग भी लेते हैं, जिसे देखते हुए यहाँ पर काफ़ी भीड़ भी होती है। अगर उस वक्त कुछ हादसा हो जाता है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा, ऐसे को देखते हुए काफ़ी कंप्लेंट आमदार रईस शेख के पास पहुंची थी और तुरंत इस पर एक्शन लेते हुए आमदार रईस शेख ने दौरा किया। संबंधित अधिकारी मंत्रियों से भी उन्होंने बातचीत की है और जल्द से जल्द इसे मरम्मत किया जाए, इसे इसकी मरम्मत की जाए, इसके लिए अब हाथ पैर मारना शुरू कर दिया है। हम आपको बता दें कि आर्थिक निधि के अभाव से इस इमारत का, बिल्डिंग का जो मरम्मत का काम रुका हुआ था वो नहीं हो पा रहा था। हम आपको बता दें कि बस डिपो की मरम्मत के लिए पहले भी कई सारे कंप्लेंट्स किए गए हैं, लेकिन कोई भी असर नहीं हुआ था। लेकिन आमदार रईस शेख ने अब इसका फॉलोअप लेना शुरू कर दिया है, जिसे देखते हुए आमदार रईस शेख ने बताया कि ठाणे डिवीज़न के फंड से तकरीबन 12 लाख रुपए तत्काल मंजूर किए जा रहे हैं, ऐसी सूचना भी अधिकारियों को दी गई है। एहतियात जो फाउंडेशन है, एहते साहेब, उन्होंने यहाँ के पानी की समस्या दूर करने के लिए कहा है। हम आपको बता दें कि अब शुद्ध पानी यहाँ पर मिलेगा, ऐसा आश्वासन भी आमदार रईस शेख ने संबंधित अधिकारियों को दिया है। परिवहन मंत्रालय के पास से जल्द से जल्द आर्थिक निधि मिलने के बाद यहाँ पर बस डिपो की मरम्मत जल्द से जल्द होने की संभावना बताई जा रही है।
भिवंडी से आशीष राजभर की रिपोर्ट, स्पीड न्यूज़।
अपने क्षेत्र की हर छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए स्पीड न्यूज़ को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। साथ ही ताज़ा तरीन खबरों से अपडेट रहने के लिए बेल आइकन भी दबाएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। हम अपने सब्सक्राइबर का दिल से धन्यवाद करते हैं।